जय जय राम, जय श्री राम, jay ho hanuman ji महाराज, jay ho Bagheshwar Dham Sarkar। हिंदू धर्म में लौंग का प्रयोग का बहुत ही खास महत्व माना जाता है। यदि लौंग के बारे में देखा जाए तो लौंग तो मसाले में भी प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसका एक तरफ देखा जाए तो लवंग सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक होता है और वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो इसके कुछ ऐसे तांत्रिक उपाय होते हैं, ऐसे धन दौलत संबंधी कुछ ऐसे टोटके होते हैं जिसका आप कभी तुलना ही नहीं कर सकते। मतलब धन दौलत की यदि समस्या है तो आप लवंग और कपूर का जरूर ही उपाय करें। ये साक्षात माता lakshmi को आपके घर में प्रवेश करने पर मजबूर कर देता है और प्रवेश कराकर ही रहता है। वैसे आप यदि लवंग का प्रयोग करते हैं अपने जीवन में, इसका तांत्रिक उपाय को, इसका ज्योतिष शास्त्र में जैसे उपाय बताए गए हैं और आज मैं जो आपके साथ शेयर करूंगा, अगर उन उपाय में से कोई भी उपाय करते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में इतना पैसा आएगा कि आप उस पैसे को संभाल नहीं पाएंगे। ज्योतिष शास्त्र में वैसे लवंग के कई सारे उपाय और टोटके बताए गए हैं जो बहुत ही कारगर होते हैं। आपके जीवन में कैसी भी समस्या हो, हंड्रेड परसेंट है समाप्त हो जाएगी। बस ये लवंग को आप पूजा पाठ करते समय जो भी इसके तांत्रिक उपाय होते हैं आप उन उपायों को कर लीजिएगा। वैसे लवंग तो मसाले में प्रयोग करते ही करते हैं, लेकिन एक बार इस लवंग का अपने जीवन में इसके तांत्रिक उपाय, ज्योतिष उपाय कर ले, यकीन मानिए आपका जीवन का भाग्य ही बदल जाएगा। वैसे लौंग और कपूर नवरात्र में माता दुर्गा की पूजा करने के लिए किया जाता है, लेकिन आप लौंग और कपूर के ऐसे सात टोटके नहीं जानते होंगे जो आपकी ज़िंदगी रातों रात बदल सकती है। जो आज की समस्या है बिल्कुल ही खत्म होने वाली है, तो बस आप वीडियो के अंत तक बने रहिए और आखिर जो आपकी समस्या है अगर आप उनसे छुटकारा पाना चाहते हैं तथा आप bagheshwar baba का आशीर्वाद पाना चाहते हैं तो आप वीडियो को लाइक करें तथा साथ में सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिए, अपने सभी फ्रेंडों में खुल करके शेयर जरूर करिएगा। वैसे लवंग का यदि उपाय देखा जाए तो सबसे पहला नंबर का जो तांत्रिक उपाय है बुरी नज़र से बचने के लिए, निगेटिव एनर्जी, नकारात्मक शक्तियाँ आपके घर में पड़ गई हो, आपके पीछे पड़ गई हो। अच्छा, कैसे पता चलेगा कि आपके घर में निगेटिव एनर्जी है, बुरी नज़र लगे? आप कोई भी कार्य करते वक्त सफल नहीं होता, बना काम बिगड़ने लगता है, बीमारियां तरह तरह के आने लगती, बीमारी दवा कराने पर भी ठीक नहीं होता था। बस इस लवंग का एक बार जरूर उपाय कर लीजिएगा। करना क्या है, शनिवार और रविवार के दिन, बहुत ही सिंपल सा सरल उपाय है, शनिवार और रविवार के दिन कर सकते हैं। संध्या के समय लगभग पाँच बजे, साढ़े पाँच बजे के समय में आप इस उपाय को करिए। करना क्या है, पांच लवंग लीजिए, साबुत लवंग होनी चाहिए, ठीक है, पांच लवंग, उसमें तीन कपूर और तीन हरी इलायची। ध्यान से समझिए, पांच लवंग, तीन कपूर और तीन इलायची एक छोटी सी दीपक में रख करके इसको जला देना है, ठीक है। जलाने के बाद इसके धुआं को पूरे घर में घुमा देना है। पूरे घर में घुमाएंगे तो जो निगेटिव एनर्जी रहेगी तो उससे दूर होंगी, लेकिन जो जलने के बाद राख बचेगा उस राख को आपने घर के मुख्य द्वार पर, जहाँ पर प्रवेश द्वार होता है वहाँ पर आप रख दें, या उस राख में आप थोड़ा सा गंगा जल मिला करके मुख्य द्वार पर तिलक के रूप में लगा दें। यकीन मानिए उस दिन के बाद से आपके घर के अंदर कोई निगेटिव एनर्जी प्रवेश ही नहीं कर सकती। एक दो दिन के बाद ही तुरंत उसका प्रभाव आपको दिखना शुरू हो जाएगा। बहुत ही चमत्कारी यह उपाय है। दूसरा नंबर के उपाय है कि यदि किसी जातक के कुंडली में राहु केतु का दोष लगा हुआ तो ज्योतिष शास्त्र में इस लवंग का उपाय बताए गए हैं। राहु केतु का जब दोष बना हुआ तो विवाह का योग वर नहीं मिलता, विवाह नहीं लगता, विवाह लगता है कट जाता है, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो। और बहुत सारे लोगों का ऐसा होता है कि विवाह का योग बन ही नहीं रहा, शुभ योग नहीं बन रहा है। तो आप जो है इसका उपाय कर लीजिएगा, इस लवंग के उपाय को। ज्योतिष शास्त्र में इस उपाय को बहुत ही कारगर उपाय बताया गया। शनिवार के दिन इस उपाय को करना है, ठीक है। करना क्या है, आप लवंग, ठीक है, लवंग कुछ लेकर के आप किसी भी जरूरतमंद इंसान को दान करें, ठीक है। कम से कम आप पाँच शनिवार, ग्यारह शनिवार, जितना ही आप जो है दान करेंगे उतना ही जल्दी आपका शुभ योग बनना शुरू हो जाएगा। राहु केतु का दुष्प्रभाव होगा वह बिल्कुल ही समाप्त होना शुरू हो जाएगा। यदि आप इसको नहीं चाहते तो इसके साथ साथ कुछ और भी कर सकते हैं। आप क्या करें, शिवलिंग पर, ठीक है, शिवलिंग पर सोमवार के दिन, सोमवार के दिन करें या रोज पूजा करते हैं तो रोज कर सकते हैं। वैसे शिवलिंग पर सोमवार को जो भगवान शिव का ही दिन होता है, या आप शनिवार के दिन कर सकते हैं। तो शिवलिंग पर आपको लवंग समर्पित करना है। जब भी आप पूजा करने जाए तो आपको भगवान शिव को लवंग समर्पित करना, और इस काम को यदि लगभग चालीस दिनों तक कर देते हैं या चालीस सोमवार कर दें, चालीस शनिवार कर दें, तो जो आपके जीवन में राहु केतु का दुष्प्रभाव पड़ रहा है वो जीवन में समाप्त हो जाएगा और धीरे धीरे आपका विवाह योग्य वर जो है मिल जाएंगे। तीसरा नंबर की यदि बात है, जो इसका बहुत ही चमत्कारी, फायदेमंद, लाभदायक उपाय है। आप कोई व्यापार करते हो, कोई नौकरी करते हो और नौकरी के लिए इंटरव्यू देने जाते हो, नौकरी से परेशान रहते हो, नौकरी नहीं लग रही, व्यापार नहीं चल रहा, घाटा ही घाटा हो रहा है, मुनाफा नहीं दिख रहा है, तो आप जो लौंग का एक बार उपाय जरूर करिएगा। पर ध्यान से समझिए इस उपाय को कैसे करना है, नौकरी पक्का हंड्रेड परसेंट लग जाएगी। घर से निकलते समय ध्यान से सुनिएगा, जब भी आप घर से निकलते हैं किसी नौकरी के इंटरव्यू करने के लिए या आप अपने व्यापार के लिए जाते हैं, तो आप घर से जब भी निकले तो घर से निकलते समय अपने मुख में दो लौंग डाल लेना है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, दो लौंग डाल लेना है और hanuman ji का स्मरण करना है। hanuman ji का स्मरण कर, यदि आपको हनुमान चालीसा कंठस्थ है तो, तो बड़ी अच्छी बात है, हनुमान चालीसा को भी पढ़ सकते हैं। तो हनुमान चालीसा पढ़ें, hanuman ji के नाम का स्मरण करें, और जब आपका इंटरव्यू या अपने व्यापार का जहाँ पर भी जो प्रवेश करने का जो समय होता है, तो जब आप प्रवेश करें वहाँ पर अपने इष्ट देव hanuman ji का नाम लीजिए और वहीं पर वह दोनों लवंग को वहीं पर निकाल करके फेंक देना है। उसके बाद आप इंटरव्यू के लिए, आप अपना व्यापार के लिए जो कुछ भी काम करने जाते हैं उस काम को करिए। हंड्रेड परसेंट आपका काम सफल होगा। आपकी नौकरी संबंधी इंटरव्यू हो तो अवश्य ही आप इंटरव्यू में पास होंगे। hanuman ji की कृपा लगेगी तो अच्छी खासी सैलरी भी प्रोवाइड होगी। आपकी जो मनोकामना होगी अवश्य ही पूरी हो जाएंगी। आप इन उपायों को एक बार जरूर करिएगा। hanuman ji पर भरोसा रखें, इन उपायों को करिए। हनुमान चालीसा का पाठ तो जरूर ही करिए कम से कम, ठीक है। और जब आपका काम सफल हो तो आकर के hanuman ji के नाम को आपको लड्डू का प्रसाद भी वितरण जरूर करना चाहिए। चौथा नंबर की बात है कि यदि आपके घर में बहुत सी बीमारियां पड़ी रहती है, हर कोई बीमार होता रहता है, एक की बीमारी समाप्त होती है तो एक पड़ जाता है, या आपका ही बीमारी समाप्त होने की नाम नहीं ले रही है, कार्य में बाधा हो रही, गृह कलेश होते रहते, घर में लड़ाई झगड़े होते, भाई भाई में झगड़े होते, बाप बेटा में झगड़ा होता है, माँ बहन में अनेक प्रकार के झगड़े होते हैं। यदि घर में पूरा जो शांति भंग हो गई हो तो आपके घर में अवश्य ही निगेटिव एनर्जी प्रवेश कर गई है। तो आपको कैसे करना है ध्यान से पहले समझिएगा। शनिवार के दिन आपको करना है, करना क्या है, शनिवार के दिन आपको एक तेल का दीपक जलाना है। कहाँ पर जलाना है? hanuman ji के मंदिर में जला दे तो और अच्छी बात है, नहीं तो आप अपने घर पर ही जला सकते हैं, ठीक है। तो शनिवार के दिन आप तेल का दीपक जलाइए और तेल का दीपक जलाते समय आपको तीन चार लवंग उसमें डाल देना है, ठीक है। और तीन चार लवंग डाल करके उस तेल के दीपक को प्रज्वलित करना और उस दीपक को उस जगह पे अपने घर में रखना है जहाँ पर सबसे अंधेरी जगह हो, क्योंकि सबसे अंधेरी जगह पर निगेटिव एनर्जियों का साया ज़्यादा रहता है, तो वहाँ पर ही आपको रखना है। क्या करना है, तेल का दीपक जलाना, उसमें तीन चार लवंग डाल देना और सबसे जो आपका घर का अंधेरा जगह हो वहाँ पर आप रख दीजिए। बस वो निगेटिव एनर्जी वहाँ से छू मंतर हो जाएंगे और आपके घर में जो बीमारी संबंधित समस्याएं बार बार बन रही थी, गृह कलेश हो रहे थे, ऐसी कुछ समस्याएं हो रही थी, तो हंड्रेड परसेंट सारे संकटें खत्म हो जाएंगे और आपका जीवन में खुशहाली का रौनक भर जाएगा, घर में सुख शांति समृद्धि सब कुछ फैल जाएगा। पांचों नंबर के यदि उपाय देखा जाए कि जब आप कोशिशें करते हैं, मेहनत करते हैं और सफल भी हो जाते हैं, लेकिन जब आप सफल हो जाते हैं तो आपसे जलने वाले लोग बढ़ जाते हैं, आपके शत्रुओं की संख्या बढ़नी शुरू हो जाती है। तो आप जो है लवंग का उपयोग एक बार जरूर कर लीजिएगा। इस लवंग का तांत्रिक उपाय करते हैं तो आपके शत्रुओं की संख्या कम हो जाएगी, शत्रु का विनाश होना खुद शुरू हो जाएगा, आपको कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। बस आपको hanuman ji पर भरोसा रखना है। करना क्या है आपको, मंगलवार या शनिवार के दिन, किस दिन आपको करना है, मंगलवार या शनिवार के दिन आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है, ठीक है। पाठ करने के बाद आपको पांच लवंग और कपूर, ठीक है, पाँच लौंग और कपूर जलाना है, ठीक है। जलाने के बाद उस राख को, जो बचेगी राख, उस राख को अपने मस्तिष्क पर तिलक लगाना है। यकीन मानिए, जो आपके शत्रु हैं उस तिलक को देखते उसके, उनके अंदर का भाव बदलना शुरू हो जाएगा और धीरे धीरे उनके जो मन में आपके प्रति शत्रुता थी वह धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी और वो आपके जीवन में फिर से जलने वालों की संख्या कम हो जाएगी। इस तरीके से hanuman ji की कृपा लगेगी और आप जो दिन पर दिन आगे ही बढ़ते चले जाएंगे। छठवां नंबर के यदि उपाय देखा जाए, ये धन प्राप्ति के लिए उपाय है। धन प्राप्ति, वैसे धन की तो चाह सभी को रखती है, इस वजह से चाहते हैं कि आप मेरे घर में माता lakshmi का स्थायी निवास हो, माता lakshmi का आगमन ही नहीं हो रहा, तो आप शुक्रवार के दिन इस उपाय को करिएगा, माता lakshmi अवश्य आपके घर में आएंगे। करना क्या है, माता lakshmi का पूजा करना है, ठीक है, माता lakshmi का पूजा करना है। लेकिन जब आप पूजा करें तो एक गुलाब का फूल लाना है, रोज, ठीक है, एक गुलाब का फूल लाना है और दो लवंग, एक गुलाब का फूल और दो लवंग माता lakshmi के चरणों में समर्पित कर देना। उसके साथ साथ आपको एक लाल कपड़ा में पांच लवंग और पांच कौड़ियाँ बांध करके माता lakshmi के चरणों में रख देना है। रखने के बाद आपको उसको 24 घंटा तक छोड़ देना है। रखने के बाद सबसे पहले वहाँ पर माता lakshmi की पूजा करना है विधिवत, ठीक है, माता lakshmi के बीज मंत्रों का उच्चारण भी करना है। इस सब काम करने के बाद 24 घंटा तक उस पोटली को वहाँ पर रख देना है और उसके बाद उस पोटली को उठाकर अपने घर के जो तिजोरी हो, जो आपका दुकान हो, जो व्यापार हो, वहाँ पर आप उसको ले जा कर रख दें। हंड्रेड परसेंट माता lakshmi की विशेष कृपा आपके ऊपर पड़ेगी और आपके जीवन में धन धान की सब कुछ जो कभी कभी नहीं रहेगी। अगला नंबर के उपाय देखा जाए, आर्थिक समस्या अर्थात धन संबंधी संपत्ति अनेक प्रकार के कुछ अचानक चाहिए, बहुत ज़्यादा यदि आप आर्थिक संकटों से घिर गए हो तो आपको तुरंत चाहिए तो आप इस उपाय को करिएगा, अवश्य आपको छुटकारा मिल जाएगा। करना क्या है आपको, मंगलवार के दिन, ठीक है, मंगलवार के दिन आपको hanuman ji का पूजा करना है। लेकिन hanuman ji के पूजा करते समय आपको सरसों के तेल का दीपक जलाना है, ठीक है। सरसों का तेल, तेल का दीपक जलाते वक्त उसी में दो लवंग भी डाल देना है, ठीक है। और वहां पर बैठ करके hanuman ji के यदि मंदिर में इस काम को करते हैं तो, तो बड़ी अच्छी बात है। और हनुमान चालीसा का पाठ करना है और इस काम को कम से कम 21 मंगलवार तक करते हैं तो आपको जो ऐसी भी समस्या फंसी हुई थी, आर्थिक संबंधी समस्या है, कोई जो है जहाँ पर ज़मीन संबंधी हो, घर संबंधी हो, नौकरी संबंधी हो, कहीं पैसा फंसा हुआ है तो अवश्य वहाँ से पैसा आपके निकल जाएंगे। बस 21 मंगलवार को तक इस काम को करना है, ठीक है। अगला नंबर का उपाय है, बेफजूल खर्चे होते हैं, पैसा तो कमाते हैं ठीक है, लेकिन आपके घर में पैसे रुकते ही नहीं है।
कमाते सौ रुपये खर्चा हो जाते दो सौ रुपया, पाँच सौ कमाते सात सौ खर्चे हो जाते और पैसा बचा ही नहीं पाते। तो बस आपको करना क्या है, ध्यान से समझिएगा कि ताकि आपके जो बेफजूल खर्चे हैं, आपके खर्चे कम हो जाए और पैसा बचना शुरू हो जाए। अमावस्या या पूर्णिमा के दिन इस उपाय को करना बहुत ही चमत्कारी उपाय है। ध्यान से पहले समझिए, कपूर लेना है। क्या लेना है? कपूर और 21 लवंग। कपूर और 21 लवंग को माता lakshmi के सामने पहले पूजा करना है और वहाँ पर उनके सामने ही बैठ करके 21 लौंग और कपूर के साथ क्या कर देना है, हवन कर देना है माता lakshmi के बीज मंत्रों को पढ़ते हुए। और माता lakshmi से प्रार्थना करना है, जो कुछ भी आपकी मनोकामना रहे उनके रो से रो करके बिलख करके जैसे भी आप उनको कह सके, ठीक है, आप उनसे रो करके बिलख करके कहिए कि मैं आपका बेटा हूँ और आपका बेटा आज कष्ट में पड़ा हुआ है, हे माता आप मुझे माफ़ करिए और मुझे जो समस्या है उस समस्या से ऊपर करिए, मेरे को बहुत अधिक पैसों की जरूरत है, मुझे धन संबंधित समस्या है, हे माता आप मुझे इस समस्या से निवारण करिए। अवश्य ही अगर आप रो करके बिलख करके एक सच्चे भक्त के जैसे आप अगर अपनी माता lakshmi से प्रार्थना करेंगे तो अवश्य ही माता lakshmi आपकी सहायता करेंगे। उसके साथ साथ आप जो भी उपाय करते हैं तो मैं आखिरी में एक ही बात कहना चाहता हूँ कि यदि आपको भगवान पर भरोसा है, hanuman ji महाराज पर भरोसा है, माता lakshmi पर भरोसा है, bagheshwar बाबा पर भरोसा है, तो हंड्रेड परसेंट आप उनका नाम लेकर के करिए, अवश्य आपके जीवन में सफलता आएगी। आप कुछ ना करें, कोई भी उपाय करें तो आप हनुमान चालीसा का पाठ जरूर ही करें, क्योंकि hanuman ji की कृपा जिनके साथ में रहती है वहाँ पर जो सभी देवी देवताओं को तो आना ही पड़ता है, क्योंकि hanuman ji एक ऐसे देवी देवता हैं कि सभी लोगों को हमेशा प्रसन्न किए हैं और आपको भी प्रसन्न रखेंगे। और उनके आवाहन करने पर कोई भी देवी हो या देवता हो, आना ही पड़ेगा आपका सहायता करने के लिए। इस वजह से हनुमान चालीसा का पाठ तो सभी भक्तों को करना चाहिए, उसमें बहुत ही अटूट शक्ति है। जय जय राम, जय सिया राम, jay ho hanuman ji महाराज। फिर से अगले वीडियो में नए नॉलेज के साथ मैं आपके लिए लेकर के आऊँगा।